नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। इसके पहले वाले क्वेश्चन हम पढ़ चुके हैं। लुसेंट का सार आपको वादा किया है, एक हज़ार से ऊपर के क्वेश्चन हम कराएँगे। वीडियो नंबर दो है ये, जिसने पहला वीडियो देख लिया अच्छी बात है। इसके भी क्वेश्चन लगा के देखो, आपके मुश्किल से पाँच से दस दिन के अंदर, पाँच दिन में ही एक हज़ार क्वेश्चन हो जाएँगे। पाँच दिन में एक हज़ार क्वेश्चन हो जाएँगे आपके। पहला क्वेश्चन, अच्छा लाइक तो कर दो सभी मिलके, पुराने नए स्टूडेंट सभी लाइक कर दो। कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन आपके लिए लाते हैं तो उसके लिए एक लाइक तो बनता है, लाइक जरूर कर देना। वायसराय की कार्यकारी परिसर में सम्मिलित होने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो सबसे पहले ये मैंने आपको सरप्राइज क्वेश्चन दिया था, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सत्येंद्र नाथ, सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जी सबसे पहले भारतीय थे वायसराय की कार्यकारी परिसर में सम्मिलित होने वाले। निम्नलिखित में से कौन बौद्ध धर्म की पवित्र पुस्तक कौन सी है? तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से त्रिपिटक ये बौद्ध धर्म की पवित्र पुस्तक है। Option number A right answer है। अमृतसर संधि पर हस्ताक्षर कब किए गए थे? तो जो अमृतसर संधि हुई थी इस पर हस्ताक्षर आपके जो हुए थे 1809 में हुए थे। ऑप्शन नंबर बी 1809 राइट आंसर है। हड़प्पा सभ्यता की खोज सर्वप्रथम किस वर्ष में हुई थी? तो हड़प्पा सभ्यता की जो खोज हुई थी ये 1921 में हुई थी। ऑप्शन नंबर सी 1921 राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत ब्रिटिश राज के सीधे नियंत्रण में आ गया था? तो भारत ब्रिटिश राज के सीधे नियंत्रण में राइट आंसर हो जाएगा। यहां पर सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी अठारह सौ अंठावन। अठारह सौ अंठावन की, की क्रांति हुई थी, उसके पहले ईस्ट इंडिया कंपनी भारत पर राज करती थी और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के जस्ट एक साल बाद अठारह सौ अंठावन में ब्रिटिश के सीधे क्राउन के अंडर आ गया था। रानी हम पर ब्रिटिश की रानी शासन करती थी। मैसूर साम्राज्य और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच दूसरा एंग्लो मैसूर युद्ध कब लड़ा गया था? तो जो दूसरा एंग्लो मैसूर युद्ध जो हुआ था, राइट आंसर हो जाएगा वो हुआ था आपका 1780 से सत्रह सौ चौरासी के बीच में। ऑप्शन नंबर यहां पर सत्रह सौ अस्सी से सत्रह सौ चौरासी राइट आंसर है। टीपू सुल्तान के शासनकाल में उनके राज्य मैसूर की राजधानी क्या थी? तो टीपू सुल्तान के शासनकाल में उनका जो राज्य था मैसूर, उसकी राजधानी थी Srirangapatnam. Srirangapatnam option number D यहां पर राइट आंसर है। दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, नारे किसने दिए थे? तो ये दोनों नारे मैं आपको एक क्वेश्चन एक बार करा चुका हूं आज से पांच दस दिन पहले। Subhash Chandra Bose option number A यहां पर राइट आंसर है। भारत में निम्नलिखित में से कौन सी जगह आप मुगल सम्राट हुमायूं के पुस्तकालय को देखने के लिए जाएंगे? तो हुमायूं का जो पुस्तकालय है वो आपका मिलेगा आपको नई दिल्ली में। ऑप्शन नंबर ए नई दिल्ली प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थल सिंधु नदी के तट पर स्थित नहीं है? तो सिंधु नदी के तट पर स्थित नहीं है बोला गया है। यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं रोपड़, ये सिंधु नदी के तट पर स्थित नहीं है, बाकी आपके सभी सिंधु नदी के तट पर थे। रोपड़ नहीं था सिंधु नदी के तट पर।
किसने वर्धा योजना या बुनियादी शिक्षा को प्रस्तावित किया था? तो बुनियादी शिक्षा को प्रस्तावित करने वाले थे आपके Mahatma Gandhi ji. Option number A, Mahatma Gandhi ji right answer हो जाएगा। अकबर के शासनकाल में किस पुस्तक का अनुवाद रज्मनामा के रूप में किया गया? तो रज्मनामा जो थी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये थी आपकी Mahabharat. Option number A, Mahabharat को रज्मनामा के रूप में अनुवादित किया गया, अनुवादित किया गया। ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किस आंदोलन की शुरुआत महात्मा गांधी द्वारा 1930 में की गई थी? 1930 में महात्मा गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की। ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों क्वेश्चन पसंद आ रहे हैं और जिसको दस हजार क्वेश्चन चाहिए पीडीएफ जीके, नीचे दिए गए नंबर पर आप फोन पे, गूगल पे, पेटीएम से बुक मंगा सकते हैं, पीडीएफ मंगा सकते हैं। व्हाट्सएप पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। ये दस हजार क्वेश्चन है, तीन सौ रुपए की पीडीएफ सिर्फ निन्यानवे रुपए में आपको मिल रही है, सिर्फ एक हजार बच्चों के लिए। जिसको भी मंगानी है नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर लो, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। भारत सरकार ने 1948 में operation polo code name code name के तहत डैश को अपने अधिकार में लिया था। तो भारत सरकार ने ऑपरेशन पोलो ये चलाया था हैदराबाद के खिलाफ। हैदराबाद को अपने अधीन लेने के लिए हैदराबाद जो चाह रहा था कि हम भैया अकेले आजाद रहेंगे, हैदराबाद रियासत को मिला लिया था। प्राचीन भारत के राजाओं की प्रशंसा में रचित शिलालेखों को डैश के रूप में जाना जाता है। तो जो शिलालेख हैं प्राचीन भारत की राजाओं की प्रशंसा में लिखे गए हैं, इसको यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, जाना जाता है आपका प्रशस्तियां। ऑप्शन नंबर डी प्रशस्तियों के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर डी प्रशस्तियां प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी और मोहम्मद अली जिन्ना दोनों के गुरु कौन थे? तो महात्मा गांधी जी और मोहम्मद अली जिन्ना, इन दोनों के गुरु थे आपके Gopal Krishna Gokhale ji. Option number C Gopal Krishna Gokhale ji right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। भारत के प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग का नेतृत्व किसने किया? तो भारत के सबसे पहले पिछड़ा वर्ग आयोग जो बना था उसका नेतृत्व किया गया था, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका Kaka Kalelkar. Option number C Kaka Kalelkar ने पिछड़ा वर्ग आयोग का नेतृत्व किया था। रामकृष्ण मिशन के संस्थापक कौन थे? तो रामकृष्ण मिशन के संस्थापक थे Swami Vivekananda ji. Option number C Swami Vivekananda ji right answer है। बाबर ने वर्ष 1528 में चंदेरी में निम्नलिखित में से किसे पराजित किया? तो चंदेरी में बाबर ने पराजित किया था, राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर चंदेरी की बात हो रही है, Medini Rai. Option number B Medini Rai प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापकों में से एक था? तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक राम मनोहर लोहिया जी थे। Option number A Ram Manohar Lohia ji right answer है।
निम्नलिखित में से कौन अठारह में अंग्रेज़ों के खिलाफ विद्रोह में इलाहाबाद, जिसको अब प्रयागराज बोला जाता है, के एक नेता थे? तो इलाहाबाद या प्रयागराज के एक नेता मौलवी लियाकत अली जी थे। ऑप्शन नंबर ए, मौलवी लियाकत अली जी राइट आंसर हो जाएगा। कुल कितने वेदांग होते हैं? तो वेदांग जो होते हैं ये आपके छह होते हैं। ऑप्शन नंबर बी, छह वेदांग होते हैं, राइट आंसर हो जाएगा। किस वर्ष पानीपत के युद्ध में बाबर ने दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को हराकर दिल्ली और आगरा पर कब्जा किया था? तो दिल्ली और आगरा पर कब्जा बाबर ने 1526 ईस्वी में किया था। ऑप्शन नंबर ए 1526 ईस्वी राइट आंसर है। पुष्यमित्र शुंग द्वारा मारा जाने वाला अंतिम मौर्य शासक कौन था? तो आखिरी मौर्य शासक जिसको पुष्यमित्र शुंग ने मारा था, Brihadatta. Option number A Brihadatta right answer हो जाएगा। गुप्त वंश के अंतिम स्वीकृत सम्राट कौन से, कौन थे इनमें से? तो गुप्त वंश का आखिरी सम्राट स्वीकृत, यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो ऑप्शन नंबर डी विष्णुगुप्त को लास्ट सम्राट माना जाता है, स्वीकृत सम्राट। हर्यक वंश से मगध के पहले शासक कौन थे? तो हर्यक वंश के पहले मगध में थे आपके Bimbisara. Option number A Bimbisara शासन करते थे, इनके बाद जस्ट आया था हर्यक वंश। गुजरात में झील डैश वस्तुतः एक कृत्रिम जलाशय है जो मौर्यों के शासनकाल के दौरान बनाया गया था। तो गुजरात में स्थित आपकी झील है सुदर्शन झील, ये आपकी कृत्रिम झील है, इसको मौर्यों के शासनकाल में बनाया गया था सुदर्शन झील को। हर्षचरित्र कन्नौज के शासक हर्षवर्धन की जीवनी है जो उनके दरबारी कवि डैश द्वारा संस्कृत में रचित है। तो हर्षचरित्र जो है इसको लिखा था बाण भट्ट ने और ये संस्कृत में है और ये हर्षवर्धन की जीवनी है। ऑप्शन नंबर ए। यहूदी किस धर्म का पालन करते हैं? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। तो जो यहूदी लोग होते हैं आपका यहूदी धर्म पालन करेंगे, नाम से समझ में आ रहा है भाई, यहूदी जैन धर्म को ईसाई धर्म को थोड़ा मानेगा, यहूदी धर्म को ही मानेगा। निम्न ऐसे क्वेश्चन आए हैं, सोचो आरआरबी जेई का क्वेश्चन है ये। निम्नलिखित में से कौन से राजा संगमित्रा और महेंद्रवर्मन के पिता थे? तो संगमित्रा और महेंद्रवर्मन दोनों के पिता थे अशोक, मतलब अशोक के पुत्र कौन कौन से कहलाए? संगमित्रा और Mahendravarman. Option number C Ashoka right answer है, द ग्रेट अशोका। कलिंग किस वंश से संबंधित थे? कनिष्क किस, कनिष्क किस वंश से संबंधित थे? तो कनिष्क जो थे, राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी, कुषाण वंश के थे Kanishka. Option number C Kushan वंश राइट आंसर है। कनिष्क डैश वंश का सम्राट था, सेम क्वेश्चन घुमा के पूछा गया है। ऑप्शन नंबर बी कुषाण वंश का सम्राट था कनिष्क। इनमें से कौन सा चीनी यात्री नालंदा आया और छात्र और शिक्षक दोनों के रूप में रहा था? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका हेनसांग, ये आपका नालंदा आया था और यहाँ पर पहले सबसे पहले छात्र रहा, पढ़ाई करी, उसके बाद यहाँ पर पढ़ाई भी शिक्षक के रूप में भी काम किया उसने। निम्नलिखित में से कौन सा नगर गुप्त वंश की राजधानी था? तो गुप्त वंश की राजधानी राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? ऑप्शन नंबर ए पाटलिपुत्र, ये गुप्त वंश की राजधानी था। कमेंट करके बताओ पाटलिपुत्र किसका नाम है, किस जिले का नाम है पाटलिपुत्र, अभी क्या है पाटलिपुत्र जहां था अभी वहां पर क्या है?
एलिफेंटा की गुफाएं कहां स्थित हैं? तो एलिफेंटा की जो गुफाएं हैं, राइट आंसर हो जाएगा आपका मुंबई में। Option number C Mumbai right answer हो जाएगा एलिफेंटा की गुफाएं के लिए। किस वंश ने 10वीं और 11वीं शताब्दी में प्रसिद्ध खजुराहो मंदिरों का निर्माण कराया? तो खजुराहो जो मंदिर बनाए गए थे चंदेल शासकों के द्वारा बनाए गए थे। ऑप्शन नंबर डी चंदेल शासक राइट आंसर है। इनमें से कौन मुगल गुलाम वंश से संबंधित नहीं था? तो मुगल गुलाम वंश से संबंधित नहीं था आपका इल्तुतमिश था, कैबुबाद, कैकुबाद भी था और बलबन भी था। हम्मीर ये गुलाम वंश से संबंधित नहीं था, Hammir. Option number C right answer है। दिल्ली की पहली महिला शासक कौन थी या शासिका बोलो तो दिल्ली की सबसे पहली महिला शासिका रजिया सुल्तान या Razia Sultana, option number C यहां पर राइट आंसर है। पानीपत का पहला युद्ध कब लड़ा गया? तो पानीपत का सबसे पहला युद्ध ये लड़ा गया आपका 1526 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी 1526 ईस्वी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। कृष्णदेव राय डैश साम्राज्य के शासक थे। तो कृष्णदेव राय जी जो थे ये आपके ऑप्शन नंबर बी विजयनगर साम्राज्य के शासक थे। Option number B Vijayanagar right answer हो जाएगा। डैश में जीतने के बाद बाबर को गाजी नाम लिया गया या नाम दिया गया। तो बाबर का गाजी जो नाम पड़ा था, राइट आंसर हो जाएगा। बाबर जीता था खानवा का युद्ध, इसके बाद गाजी मान लिया गया उसको। Option number C. Mughal साम्राज्य का संस्थापक इनमें से कौन है? तो मुगल साम्राज्य का संस्थापक यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसके अनुसार आपको आंसर देना है। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बाबर। बाबर ये मुगल साम्राज्य का सबसे पहला सुल्तान था। खानवा का युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था? तो खानवा का युद्ध लड़ा गया था आपका बाबर और राणा सांगा के बीच। Option number A Babur Rana Sanga right answer है। पानीपत का प्रथम युद्ध कहां हुआ था? तो पानीपत का सबसे पहला युद्ध हुआ था आपका हरियाणा में। पानीपत कहां पड़ता है? हरियाणा में, ऑप्शन नंबर ए। किस मुगल सम्राट ने फतेहपुर सीकरी को अपनी राजधानी बनाया? तो फतेहपुर सीकरी को राजधानी अकबर ने बनवाया था। ऑप्शन नंबर सी अकबर ने फतेहपुर सीकरी को राजधानी बनाया था। बीरबल किस मुगल सम्राट के दरबार के सदस्य थे? तो जो बीरबल थे, राइट आंसर हो जाएगा बीरबल ये थे अकबर के दरबार के सदस्य दरबारी। ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर है। भारतीय इतिहास में किसे आलमगीर के नाम से जाना जाता था? तो आलमगीर यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं सही आंसर हो जाएगा औरंगजेब को कहा जाता था Alamgir. Option number C Aurangzeb right answer है। मोती मस्जिद निम्नलिखित में से किस स्मारक में स्थित है? तो मोती मस्जिद जो आपकी स्थित है, यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं आगरा का किला, ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी आगरा का किला राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। जैसलमेर का किला किसमें कहां पर स्थित है? तो जैसलमेर का जो किला है यहां पर राइट आंसर हो जाएगा इसके लिए, ये आपका राजस्थान में है। ऑप्शन नंबर डी राजस्थान में है जैसलमेर का किला।
भारत में फोर्ट विलियम डैश नदी के किनारे स्थित है। तो भारत में फोर्ट विलियम राइट आंसर हो जाएगा, ये स्थित है हुगली नदी किनारे। ऑप्शन नंबर बी हुगली नदी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसने 1914 में कॉमनवील नामक साप्ताहिक पत्र की स्थापना की थी? तो कॉमनवील जो साप्ताहिक पत्र था आपका, यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? Option number B Annie Besant. याद रखना Annie Besant most important question है, कई बार एग्जाम में आया हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सिपाही विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? सिपाही विद्रोह जब हुआ था उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया है। तो याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लॉर्ड कैनिंग। सिपाही विद्रोह कब हुआ था? तो ये आपका अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को ही सिपाही विद्रोह कहा जाता है। लॉर्ड कैनिंग जो थे इसके, इस समय गवर्नर जनरल थे और इसके बाद अठारह सौ अंठावन में ही ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश क्राउन के हाथ में चली गई थी। क्या क्या चली गई थी? भारत की जो है गुलामी। भारत को गुलाम किसने बना लिया था फिर? आपका ब्रिटिश क्राउन, मतलब सीधे इंग्लैंड के गुलाम हो गए थे हम। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा की मांग को 1936 में इसके डैश में आयोजित अधिवेशन में प्रस्तावित किया गया था। तो संविधान सभा की जो मांग हुई थी यह हुई थी आपकी फैजपुर अधिवेशन में। ऑप्शन नंबर बी फैजपुर अधिवेशन राइट आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया था? तो महात्मा गांधी की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था यह हुआ था आपका बेलगाम में। ऑप्शन नंबर सी बेलगाम प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। 1916 का लखनऊ समझौता किसके बीच हुआ था? तो 1916 का लखनऊ समझौता भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और इंडिया मुस्लिम लीग के बीच में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और India Muslim League right answer है। 1930 में महात्मा गांधी ने डैश के विरुद्ध दांडी यात्रा का आयोजन किया था। तो महात्मा गांधी जी ने दांडी यात्रा का आयोजन ये किया था नमक पर लगाए जाने वाले कानून के विरुद्ध। Option number D right answer हो जाएगा। भारत के गवर्नर जनरल का पद निम्नलिखित में से किसके द्वारा सृजित किया जाता है? तो गवर्नर जनरल का जो पद होता है भारत में, ये आपका चार्टर अधिनियम 1833 के तहत, ऑप्शन नंबर डी चार्टर अधिनियम 1833 के तहत सृजित किया गया था। निम्नलिखित में से कौन भारत के गवर्नर जनरल थे? तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से सी राजगोपालाचारी जी ये भारत के गवर्नर जनरल थे। Option number B right answer है। दोस्तों पीडीएफ यदि आपको चाहिए, क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं, हमने आपके लिए मेहनत करके दस हजार क्वेश्चन एकत्रित किए हैं। हर एक एग्जाम में आपको ये फंसेंगे, हर एग्जाम में इनमें से क्वेश्चन आएंगे। ये पीडीएफ तीन सौ रुपए की है, व्हाट्सएप पर आपको ये पीडीएफ मिलेगी, लेकिन स्टार्टिंग के एक हज़ार बच्चों को, सिर्फ एक हज़ार बच्चों को जो हमारे चैनल से जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके रखे हैं, उनको सिर्फ और सिर्फ निन्यानवे रुपए में मिल रही है दोस्तों, सिर्फ निन्यानवे रुपए में। एक रफ कॉपी लेने जाओगे ना मोटी सी, वो आ जाती है निन्यानवे रुपए में आपको। दोस्तों के साथ, दस दोस्तों के साथ जाओगे चाय पीने, वो आपके निन्यानवे रुपए लग जाएंगे। उतने में आपको दस हजार gk के, वो भी mcq, वन लाइनर नहीं mcq मिल रहे हैं, क्विज चार ऑप्शन के साथ।
परचेस करना है दिए गए नंबर पर फोन पे, गूगल पे, पेटीएम से पेमेंट कर सकते हो, व्हाट्सएप पर जानकारी प्राप्त कर सकते हो। अगला क्वेश्चन देखो, Swaraj is my birth right and I shall have it, मतलब स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, किसका कथन है? तो ये बाल गंगाधर तिलक जी ने कहा था। ऑप्शन नंबर यहां पर सी बाल गंगाधर तिलक जी राइट आंसर है। सारे जहां से अच्छा गाने के बोल किसने लिखे हैं? तो सारे जहां से अच्छा जो गाना है इसके बोल लिखे गए हैं मोहम्मद इकबाल के द्वारा। Option number A Mohammad Iqbal right answer हो जाएगा। करो या मरो का नारा निम्न में से किस आंदोलन से संबंधित है? तो करो या मरो का जो नारा है ये आपका भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित है, ऑप्शन नंबर डी। निम्न द्वारों में से किसका निर्माण प्रथम विश्व युद्ध में शहीद हुए सैनिकों की स्मृति में किया गया था? तो शहीद हुए सैनिकों की स्मृति में इंडिया गेट का निर्माण किया गया था। Option number C India Gate right answer है। 1946 में भारत में अंतरिम सरकार बनाने के लिए लॉर्ड वेवेल ने किसे आमंत्रित किया? तो लॉर्ड वेवेल ने आमंत्रित किया था जवाहरलाल नेहरू को अंतरिम जो है अंतरिम सरकार बनाने के लिए। ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर हो जाएगा। सिंधु घाटी सभ्यता डैश वर्ष पुरानी है और दक्षिण में गंगा घाटी के निचले क्षेत्रों व उत्तर में मालवा तक फैली हुई थी। तो सिंधु घाटी सभ्यता की बारे में जो मान्य है यह है आपका 2500 से लेकर 3000 ईसा पूर्व। यहाँ पर ऑप्शन में आपको 3000 ईसा पूर्व दिख रहा है, तो 3000 ईसा पूर्व ऑप्शन नंबर सी लगा देना। डैश का विकास 5000 बीसी से मालवा के दक्षिण की ओर और उत्तर में गंगा के तट की ओर हुआ था। तो ये आपकी करीब करीब मैंने आपको बताया 2500 से स्टार्ट हुई थी ईसा पूर्व से लेकर इसके आसपास लगभग मानी गई है। और अभी आपको बताया मालवा के दक्षिण से गंगा तट, सिंधु घाटी सभ्यता, ऑप्शन नंबर ए सिंधु घाटी सभ्यता राइट आंसर है। भारत का इतिहास सिंधु घाटी सभ्यता के जन्म से शुरू होता है। अस्तित्व में कब आई? लगभग लगभग 2500 ईसा पूर्व। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग डैश बनाने के लिए तांबे और टिन को मिश्रित करते थे, तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग राइट आंसर हो जाएगा। ये आपका कांस्य बनाने के लिए टान, तांबे और टिन को मिश्रित करते थे। ऑप्शन नंबर बी कांस्य बनाने के लिए राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का महत्वपूर्ण स्थान नहीं है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए उसके अनुसार बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका आजमगढ़। ये सिंधु घाटी सभ्यता का महत्वपूर्ण स्थान नहीं है। बाकी कालीबंगा, मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा ये आपके सिंधु घाटी सभ्यता के महत्वपूर्ण स्थान हैं। आजमगढ़ महत्वपूर्ण स्थानों में से नहीं सिंधु घाटी सभ्यता का। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें आपसे पूछा गया है मोहनजोदाड़ो नाम का अर्थ डैश में मुर्दों का टीला कहलाता है। तो मुर्दों का टीला मोहनजोदाड़ो को बोला जाता है सिंधी भाषा में। ऑप्शन नंबर यहां पर डी सिंधी भाषा राइट आंसर हो जाएगा। सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो सबसे पुराना वेद यहां पर जो ऑप्शन दिए गए हैं ऋग्वेद है। Option number D Rigveda right answer हो जाएगा सबसे पुराना वेद के लिए। Option number D right answer. अगला क्वेश्चन, ऋग्वेद में ऐसे डैश मंत्र हैं जिनमें अप्रमाणिक वलखिल्य भजन शामिल हैं। तो ऋग्वेद में जो मंत्र है टोटल, राइट आंसर हो जाएगा आपका 1028। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी 1028 मंत्र हैं ऋग्वेद में, राइट आंसर है। ऋग्वेद में कितने मंत्र हैं? सेम क्वेश्चन थोड़ा घुमा के पूछा गया है, 1028, ऑप्शन नंबर बी लगा देना टिक। निम्नलिखित में से कौन सा वेद जादुई अनुष्ठान और वशीकरण के बारे में बताता है? तो जादुई अनुष्ठान और वशीकरण अथर्ववेद में इसका जिक्र है, option number A Atharvaveda right answer है। निम्नलिखित में से कौन से वेद में संगीत का वर्णन है? संगीत का वर्णन आप देखेंगे तो ये आपके सामवेद में, ऑप्शन नंबर ए सामवेद में संगीत का वर्णन है, राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किस उपनिषद में वसुधैव कुटुंबकम शब्द का उल्लेख किया गया है? तो वसुधैव कुटुंबकम जो ये शब्द है इसका उल्लेख किया गया है महा उपनिषद में, option number A Maha Upanishad right answer है। उपनिषदों में से डैश उपनिषद मुख्य माने जाते हैं, तो आपके 108 उपनिषद में से 11 उपनिषद मुख्य माने जाते हैं। टोटल 108 उपनिषदों में से 11 उपनिषद मुख्य माने जाते हैं। सबसे पुराना उपनिषद कौन सा है इनमें से जो ऑप्शन में दिए गए हैं? तो राइट आंसर है आपका छंदोग्य उपनिषद सबसे पुराना उपनिषद माना जाता है, ऑप्शन नंबर डी। आर्य संस्कृति के सर्वोच्च काल में गंगा घाटी के जनपद जो संख्या में कितने थे, महाजनपद बन गए। तो गंगा घाटी के किनारे किनारे जनपद थे, टोटल 16 थे जो बाद में चल के बड़े हो गए और 16 महाजनपदों के नाम से ये आपके टोटल जनपद जाने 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 लगे। पार्श्वनाथ जो एक क्षत्रिय और बनारस के राजा अश्वसेन का पुत्र था, वह डैश जैन जैन तीर्थकर बने। तो पार्श्वनाथ जी जो थे ये क्षत्रिय थे और बनारस के राजा के ये पुत्र थे, अश्वसेन के पुत्र थे, और ये बने थे आपके तेईसवें जैन तीर्थकर, ऑप्शन नंबर ए तेईसवें जैन तीर्थकर राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। महावीर तीर्थकरों में अंतिम तीर्थकर माने जाते हैं कौन से नंबर के? तो महावीर जी जो हैं ये आपके चौबीसवें तीर्थकर माने जाते हैं, option number C right answer है। डैश का जन्म पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था और चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में 80 वर्ष की उम्र में इनकी मृत्यु हो गई थी। तो राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? बुद्ध का जन्म पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था और चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में 80 वर्ष की उम्र में बुद्ध की मृत्यु हो गई थी। किस वर्ष, किस वृक्ष के नीचे रानी माया देवी ने गौतम बुद्ध को जन्म दिया था? तो रानी माया देवी ने गौतम बुद्ध जी को शाल के वृक्ष के नीचे जन्म दिया था। ऑप्शन नंबर इस शाल का वृक्ष था, राइट आंसर है। बौद्ध धर्म की नींव महान सच्चाइयों एवं डैश अंगीय पद पर रखी गई है। तो बौद्ध धर्म में जो वर्णित हैं, वर्णित हैं आपके चार महान सच्चाइयां।
और आठ अंगीय पद, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से कौन सा भगवान बुद्ध की चार महान सच्चाइयों में से एक नहीं है? तो चार महान सच्चाइयों में से एक नहीं है पूछा गया है। संसार दुखों का घर है बोला है, दुख का कारण इच्छा है ये भी बोला गया है। यदि इच्छाओं से छुटकारा नहीं मिलता तो दुखों से निवारण हो सकता है, ये नहीं बोला। तो ऑप्शन नंबर यहां पर सी आपका गलत है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए। त्रिपिटक पवित्र धर्म ग्रंथ कौन से धर्म से संबंधित है? तो त्रिपिटक बौद्ध धर्म से संबंधित है। त्रिपिटक डैश उपदेशों का पहला संग्रह है। तो त्रिपिटक बौद्ध धर्म के उपदेशों का पहला संग्रह है। Option number C right answer है। बौद्ध ग्रंथों का अध्ययन करने के लिए विजयवाड़ा में कौन सा चीनी विद्वान रहा था? तो बौद्ध धर्म ग्रंथों का अध्ययन करने के लिए विजयवाड़ा में जुआंग जांग आया था। Option number B Xuan Zang प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। बोधगया किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो बोधगया यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, ये स्थित है आपका बिहार में। ऑप्शन नंबर बी बिहार में स्थित है बोधगया। अगला क्वेश्चन देखिए, गौतम बुद्ध ने अपने उपदेशों में जनसाधारण की भाषा का प्रयोग किया, वो भाषा कौन सी थी? तो गौतम बुद्ध जी ने राइट आंसर हो जाएगा पाली भाषा का प्रयोग किया है। ऑप्शन नंबर डी अपने उपदेशों में पाली भाषा का प्रयोग किया है गौतम बुद्ध जी ने। गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश किस कहां पर दिया था? तो गौतम बुद्ध जी ने सबसे पहला जो उपदेश दिया था सारनाथ में दिया था। Option number C Sarnath right answer हो जाएगा। जातक कथाओं में डैश के जन्म और उनके पूर्व जीवन का वर्णन मिलता है। तो जातक कथाओं के अंदर बुद्ध के जन्म और उनके पूर्व जीवन का वर्णन मिलता है। Option number A right answer है। जैन धर्म और बौद्ध धर्म के उदय में भारत में ईसा पूर्व डैश शताब्दी में धार्मिक अशांति देखी गई थी। तो जैन धर्म और बौद्ध धर्म का उदय हुआ था क्योंकि भारत में धार्मिक तौर पर अशांति थी। ये था आपका छठी शताब्दी। ऑप्शन नंबर सी छठी शताब्दी राइट आंसर है। गौतम बुद्ध की मां का नाम क्या था? तो गौतम बुद्ध जी की मां का नाम था आपका Maya. Option number A Maya right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। डैश ने धर्म विजया धार्मिकता द्वारा विजय की नीति का विकास किया। तो धार्मिकता द्वारा विजय इस नीति का विकास करने वाले राइट आंसर हो जाएंगे थे आपके Ashoka. Option number C Ashoka right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। अशोक के शासनकाल में सबसे महत्वपूर्ण घटना कलिंग आधुनिक युग डैश पर विजय थी, जो उनके जीवन काल का एक महत्वपूर्ण परिवर्तन सिद्ध हुआ। तो कलिंग जो है वह किस राज्य का हिस्सा है? आधुनिक अभी की बात हो रही तो कलिंग जो है उड़ीसा का हिस्सा था। Option number D Orissa right answer है। अशोक ने डैश के युद्ध के बाद बौद्ध उपदेशों को अपना लिया था। तो अशोक जो थे इन्होंने कलिंग के युद्ध के बाद बौद्ध उपदेशों को अपना लिया था। ऑप्शन नंबर बी। और ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन, वीडियो लंबा हो रहा है, ये वीडियो नंबर दो था, जिसने पहला वीडियो नहीं देखा अभी आपको स्क्रीन पर लास्ट में शो हो जाएगा पहला वीडियो, उसको देख लेना। क्वेश्चन अच्छे लग रहे हो, यदि आपको ये क्वेश्चन की पीडीएफ चाहिए, दस हजार क्वेश्चन तैयार किए हैं जीके के, पीडीएफ व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। दिए गए नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कीजिए।
और 99 रुपए में अभी मिल रही है, तीन सौ रुपए की पीडीएफ है, एक हज़ार बच्चों को बस मिलेगी। जो भी एक हज़ार बच्चे होंगे स्टार्टिंग में उनको मिल जाएगी। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ये युद्ध हुआ था आपका दो सौ इकसठ बीसी में। आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन है, कमेंट करके बताओ इस प्रश्न का आंसर अगली वीडियो में। चंद्रगुप्त का पुत्र डैश मौर्य साम्राज्य के सिंहासन पर बैठने वाला दूसरा शासक था। कौन था चंद्रगुप्त का पुत्र, बताइए। आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं, बिंबिसार या बिंदुसार, इनमें से एक आंसर सही है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दो। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो कि आपको अगला वीडियो जल्दी से जल्दी मिले। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।